नमस्कार दोस्तों, लाइव जनादेश में आपका स्वागत है। मैं देवेंद्र चौहान आपके बीच बागपत से जानकारी भरी एक बड़ी खबर लेकर आया हूं, जहां कलेक्ट्रेट पर पिछले काफ़ी समय से किसान धरने पर बैठे हैं और धरना किसान सरकार के खिलाफ साफ तौर पर बड़ा धरना दिया जा रहा है, जो भारतीय किसान यूनियन के माध्यम से दिया जा रहा है। और उसकी जो बाद की थी, जो उसका अगला कार्यक्रम था, वो 10 तारीख यानी परसों साफ तौर पर एक बड़ी हुंकार किसानों ने भरने का आह्वान किया था, जिसको लेकर बारिश ने उस पूरे प्लान प्लान को कैंसिल कर करवा दिया है। और 10 तारीख की 10 अक्टूबर की जगह अब 18 अक्टूबर में ये जो धरना है, महापंचायत जो होगी वो देखने को मिलेगी, जिसमें खुद नरेश टिकैत व राकेश टिकैत का भी आना बताया गया है, जिसमें दिल्ली एनसीआर के जो महासचिव हैं प्रदीप धामा, उन्होंने साफ तौर पर इस बात की जानकारी दी है और लोगों से 18 तारीख में ज़्यादा से ज़्यादा आने की अपील की है, जिसमें उन्होंने बताया कि साफ तौर पर जिस तरीके से बारिश को लेकर अलर्ट जारी है और कल से लगातार बारिश हो रही है और अभी भी बारिश हो रही है और दो दिन तक बारिश रहेगी, जिसको लेकर किसानों किसानों की जो भरी तैयारी थी, जो 10 तारीख में परसों आने थे, उनको अब मना करा जा रहा है और 18 तारीख में भारी संख्या में आने का आह्वान किया जा रहा है। आइए सुनाते हैं प्रदीप धामा ने क्या कहा।
नाम?
मेरा नाम प्रदीप धामा है, मैं दिल्ली एनसीआर महासचिव हूँ। मेरा सभी बागपत जिले के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से और हमारे जो दिल्ली एनसीआर के कार्यकर्ता हैं उनसे निवेदन है कि जो हमारी 10 तारीख में महापंचायत होनी थी बागपत कलेक्ट्रेट पे, वो कैंसिल कर दी गई है खराब मौसम की वजह से। अतः आप सभी से निवेदन है कि आप 18 तारीख में अधिक से अधिक संख्या में कलेक्ट्रेट पहुंचे, क्योंकि चौधरी राकेश टिकैत जी 18 तारीख में कलेक्ट्रेट पर पहुंचे।
तो साफ तौर पर बताया प्रदीप धामा, जो कि दिल्ली एनसीआर के महासचिव है, उन्होंने ये वीडियो बनाकर भेजी और साफ तौर पर लोगों से अपील की है कि जो प्रोग्राम है वो बदल गया है। तो जिस तरीके से लगातार किसानों का धरना बागपत कलेक्ट्रेट पर चल रहा है, जो कि सरकार के खिलाफ साफ तौर पर कुछ जो दस सूत्रीय मांगे हैं लगभग उनको लेकर चल रहा है, जो कि किसानों के हित में कहीं ना कहीं सरकार काम नहीं कर रही, जिसको लेकर खासा नाराज़ किसान नजर आ रहे हैं। उसको एक बड़े आंदोलन के रूप में 18 तारीख में भाकियू का एक बड़ा आंदोलन देखने को मिलेगा। लाइव जनादेश पर बने रहिए और देखते रहिए लाइव जनादेश की तमाम छोटी बड़ी खबरें, और चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि तमाम लोगों तक हमारी दी हुई जानकारी पहुंचे। कैमरा सहयोगी तहसीम के साथ देवेंद्र चौहान, लाइव जनादेश, बागपत।